राधे राधे दोस्तों, कैसे हैं आप सब? हमारे YouTube channel में आपका स्वागत है। दोस्तों, गणेश चतुर्थी के उत्सव पर घरों में गणेश जी की प्रतिमा को स्थापित करने की परंपरा है, लेकिन गणेश चतुर्थी या अन्य किसी भी अवसर पर जब भी घर में स्थापित करने के लिए गणेश प्रतिमा खरीदनी हो तो कुछ बातों का विशेष ध्यान रखना चाहिए। हमें श्री गणेश जी की ऐसी ही मूर्ति घर में लानी चाहिए जो शास्त्रों के अनुसार सही हो। धार्मिक ग्रंथों में जैसा गणेश जी का स्वरूप बताया गया है, उनकी मूर्ति भी वैसी ही होनी चाहिए। गणेश जी की मूर्ति में जनेऊ, रंग, सूंड, वाहन, अस्त्र शस्त्र, हाथों की संख्या और आकृति जैसी कुछ खास बातों को ध्यान में रखकर खरीदनी चाहिए। गणेश जी के स्वरूप के अनुसार बनी मूर्ति की पूजा करने से भगवान की कृपा मिलती है और पूजा का पूरा फल मिलता है। आइए जानते हैं कि गणेश जी की प्रतिमा खरीदते समय किन बातों का ध्यान रखें। मिट्टी के गणेश जी की मूर्ति घर लानी चाहिए या मिट्टी से खुद बनानी चाहिए। प्लास्टर ऑफ पेरिस या अन्य केमिकल के उपयोग से बनी मूर्तियों की पूजा नहीं करनी चाहिए। इसके अलावा सफ़ेद मदार की जड़ से बने गणेश जी की पूजा करना बहुत शुभ माना गया है। वहीं धातुओं में सोना, चांदी या तांबे की मूर्तियों की भी पूजा कर सकते हैं। धर्मशास्त्रों में भगवान श्री गणेश के अनेक नाम बताए गए हैं। उनमें से एक नाम है वक्रतुंड, जिसका अर्थ है भगवान गणेश का वह स्वरूप जिसमें उनकी सूंड मुड़ी हुई होती है। श्री गणेश के इस स्वरूप के कई भेद हैं। कुछ मूर्तियों में श्री गणेश जी की सूंड बाईं ओर घूमी हुई होती है तो कुछ में दाईं ओर तो कुछ में सीधी रहती है। दाईं ओर घूमी हुई सूंड की प्रतिमा वह होती है जिसमें भगवान श्री गणेश की सूंड भगवान श्री गणेश के ही दाहिने हाथ यानी कि राइट हैंड की तरफ घूमी हुई होती है और बाईं ओर की तरफ घूमी हुई प्रतिमा वह होती है जिसमें भगवान श्री गणेश की सूंड भगवान श्री गणेश के ही बाएं हाथ यानी कि लेफ्ट हैंड की तरफ घूमी हुई होती है। दाईं ओर घूमी हुई सूंड वाले गणेश जी सिद्धि विनायक कहलाते हैं। ऐसी मान्यता है इनके दर्शन से हर कार्य सिद्ध हो जाते हैं। दाईं ओर घूमी हुई सूंड वाले गणपति की विशिष्ट पूजा होती है और पूजा के कई नियम होते हैं। पारिवारिक और गृहस्थ लोगों के लिए इन नियमों का पालन करना संभव नहीं है। आप इन आवश्यकताओं की पूर्ति घर पर नहीं कर सकते और यही कारण है इस प्रकार की गणपति की मूर्ति केवल मंदिरों में ही मिलती है। इसलिए घर पर दाहिने ओर सूंड वाले गणपति को नहीं लाना चाहिए। बाईं ओर मुड़ी हुई सूंड वाले गणपति जल्दी ही प्रसन्न हो जाते हैं। इनके पूजा के कुछ खास नियम नहीं होते।
ऐसे गणपति की पूजा स्थायी कार्यों के लिए की जाती है, जैसे शिक्षा, धन प्राप्ति, व्यवसाय, उन्नति, संतान सुख, विवाह, सृजन कार्य और पारिवारिक खुशहाली। ऐसी प्रतिमा की पूजा करने से भगवान जल्दी ही प्रसन्न हो जाते हैं और सभी संकटों से छुटकारा मिल जाता है। सीधी सूंड वाले गणपति, इनकी आराधना रिद्धि सिद्धि, कुंडलिनी जागरण, मोक्ष समाधि आदि के लिए सर्वोत्तम मानी जाती है। इसलिए संत समाज ऐसी मूर्ति की ही आराधना करते हैं। गृहस्थ लोगों को इस तरह की मूर्ति अपने घर नहीं लानी चाहिए। गणेश जी की मूर्ति खरीदते वक्त उनका रंग भी मायने रखता है। सफेद रंग की या फिर सिंदूरी रंग की मूर्ति सबसे शुभ मानी जाती है। इससे घर में सुख शांति रहने के साथ ही सभी मनोकामनाएं भी पूरी होती हैं। व्यापारी लोगों को सिंदूरी गणपति का पूजन करना चाहिए, उससे व्यापार में उन्नति होती है। सिंदूरी गणेश जी की पूजा करने से घर में सुख समृद्धि आती है। शास्त्रों में गणेश जी को धूम्रवर्ण बताया गया है, यानी गणेश जी का रंग धुएं के समान है। इसलिए गणेश जी की ऐसी मूर्ति की स्थापना करना सबसे ज्यादा शुभ माना जाता है। गणेश जी को भालचंद्र कहते हैं, इसलिए गणेश जी की ऐसी मूर्ति की पूजा करनी चाहिए जिनके भाल यानी कि ललाट पर चंद्रमा बने हुए हों। गणेश जी की ऐसी मूर्ति की स्थापना करनी चाहिए जिसमें उनके हाथ में पाश, अंकुश, मोदक और एक दंत हो और वरदान देने की मुद्रा हो। शास्त्रों में गणेश जी के ऐसे ही रूप का वर्णन मिलता है। बैठे हुए गणेश जी की प्रतिमा की स्थापना करना शुभ माना जाता है। ऐसी मूर्ति की पूजा करने से स्थायी धन लाभ होता है और कामकाज में आने वाली रुकावटें भी दूर होती हैं। जिस मूर्ति में गणेश जी के कंधे पर नाग के रूप में जनेऊ ना हो, ऐसी मूर्ति नहीं लेनी चाहिए। जिस मूर्ति में गणेश जी के वाहन ना हो, ऐसी मूर्ति की पूजा नहीं करनी चाहिए। ऐसी मूर्ति की पूजा करने से दोष लगता है। इसलिए गणेश जी की ऐसी ही प्रतिमा लें जिसमें गणेश जी के वाहन मूसक गणेश जी के साथ हों। जो संतान सुख की कामना करते हैं उन्हें अपने घर में बाल गणेश जी के चित्र या प्रतिमा की स्थापना करनी चाहिए और नियमित उनकी पूजा करनी चाहिए। इससे संतान सुख में आ रही विघ्न बाधाएं दूर होती हैं। घर में आनंद, उत्साह और उन्नति के लिए नृत्य मुद्रा वाली गणेश जी की प्रतिमा लानी चाहिए। इस प्रतिमा की पूजा से छात्रों और कला जगत से जुड़े लोगों को विशेष लाभ होता है। इससे घर में धन और आनंद की भी वृद्धि होती है।
इस गणेश उत्सव पर आप अपनी मनोकामना की पूर्ति के हिसाब से ही गणपति जी की सही मूर्ति का चयन करें। उम्मीद है आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई होगी। हमारी वीडियो को लाइक करें, हमारी वीडियो को अपने फ्रेंड्स और रिश्तेदारों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, जिससे वह भी इसका लाभ उठा सकें। और हमारी और भी वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thanks for watching. Radhe Radhe.